नमस्कार, eedina में आपका स्वागत है। Bhagat Singh, Bhagat Singh का नाम देश का बच्चा बच्चा जानता है। भारतीय मानसिकता में Bhagat Singh एक लार्जर देन लाइफ क्रांतिकारी के रूप में बसे हुए हैं, जो आज भी लाखों युवाओं को प्रेरणा देते हैं। वो क्रांतिकारी जिसने ना अपनी जान की परवाह की, ना घर परिवार की, बस इस देश को गुलामी की जंजीरों से आज़ाद करने की। Bhagat Singh को एक ब्रिटिश ऑफिसर को मारने की साजिश और दिल्ली में लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब डालने के आरोप में ब्रिटिश हुकूमत की तरफ से फांसी की सज़ा दी गई थी। उस वक्त Bhagat Singh सिर्फ 23 साल के थे। आज Bhagat Singh की जयंती के अवसर पे उन पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं Prof. Chaman Lal. Prof. Chaman Lal, आपका स्वागत है eedina में। Prof. Chaman Lal retired professor हैं जवाहरलाल यूनिवर्सिटी से और सेंटर फॉर इंडियन लैंग्वेजेस के पूर्व चेयरमैन और Bhagat Singh archives and resource centre के, जो कि दिल्ली में है, उसके ऑनररी एडवाइज़र भी हैं। Bhagat Singh के बारे में हम लोग जो जानते हैं वो जानकारी हमें ज़्यादातर फिल्मों से मिली है या कुछ इधर-उधर अलग-अलग किताबों से, और जो एक इमेज बनी है उनकी कि एक बहुत ही करिज्मेटिक यंग एक युवक हैं और बहुत ही एक वैसा व्यक्तित्व सामने आता है। लेकिन ऐसा आपको अपने रिसर्च में क्या मिला उनके बारे में? उनकी राइटिंग्स में इतनी रेडिकल बातें हैं जो कई बातें अभी लोगों के सामने भी नहीं हैं, तो आपने क्या पाया अपनी राइटिंग्स में? आपने कुछ अलग व्यक्तित्व पाया उनके बारे में कि वो सही में ऐसे लार्जर देन लाइफ के इंसान थे?
वास्तव में Bhagat Singh ने अपनी ज़िंदगी में जो कुछ काम किए वो समझ लीजिए कि उनकी राजनीतिक ज़िंदगी 16 साल की उम्र से शुरू हुई और 23 साल 5 महीने की उम्र में फांसी के साथ ही उनकी राजनीतिक ज़िंदगी ख़त्म हो गई। लेकिन एक साढ़े सात साल की राजनीतिक ज़िंदगी में जितना ज़बरदस्त काम उन्होंने किया है, न संगठन के स्तर पे, राइटिंग के स्तर पे, वैचारिक स्तर पे, ऐसा उदाहरण दुनिया भर में बहुत कम मिलते हैं। माने जो दुनिया के कहना चाहिए कि बहुत कम ऐसे क्रांतिकारियों में है जिन्होंने अपने जीवन का पल पल जो है वो क्रांति के उससे लगाया है। ये था कि Bhagat Singh वगैरह वैचारिक रूप से बहुत आगे बढ़ चुके थे, वो हिंसा का रास्ता लगभग छोड़ने के उसमें थे। और उस वक्त लेकिन राष्ट्रीय सम्मान के कारण, जो पंडित नेहरू, जवाहरलाल नेहरू ने अपने ऑटोबायोग्राफी में इस बात को नोट भी किया है कि ये राष्ट्रीय सम्मान की रक्षा के लिए जो उन्होंने सैंडर्स की हत्या की, इसलिए वो देश में इतने लोकप्रिय हुए। और दूसरी चीज़ जो उन्होंने की कि असेंबली में बम फेंका 8 अप्रैल 1929 को, तो उसका भी कारण ये था कि मैंने उस वक्त बहुत बड़े ब्लैक लॉस, जैसे आजकल भी सरकारें काले कानून लाती रहती हैं, तो उस वक्त की सरकारें भी काले कानून ला रही थी। ये 1907 का किसान आंदोलन ही तीन काले कानूनों के खिलाफ था और 1920-21 का किसान आंदोलन भी तीन काले कानूनों के खिलाफ था। तो उसमें पब्लिक सेफ्टी बिल और एक दूसरा बिल था, तो उस बिलों में एक तो मजदूरों के अधिकारों का हनन होना था और दूसरा नागरिक अधिकारों का हनन होना था। और वो बिल पास करने जा रही थी अंग्रेज़ सरकार, तो उस वक्त उन्होंने ये अठारह सौ तिरानवे में एक ऐसा ही कांड हुआ था फ्रांस में, वेलिया नाम के क्रांतिकारी ने तो फ्रांस की पार्लियामेंट में बम फेंक के ये कहा था बहरों को सुनाने के लिए धमाकों की ज़रूरत होती है। तो Bhagat Singh उस घटना से बहुत प्रभावित थे, तो उन्होंने भी कहा कि मैंने ये उन्होंने इतना ध्यान रखा था कि जो बम बनाए गए थे वो सिर्फ धमाका करने के लिए थे, वो किसी को मारने के लिए नहीं थे और किसी का नुकसान करने के लिए नहीं थे। तो इसलिए उन्होंने भी उसी उदाहरण को फॉलो करते हुए, इंसिडेंटली अठारह सौ तिरानवे में वेलिया को भी फांसी हुई थी और फ्रांस में, और यहाँ भी Bhagat Singh ने जब दो बम, Bhagat Singh और दत्त उनके साथ थे, तो दो बम असेंबली में जब फेंके, वही जो आज की पार्लियामेंट है, तो उसमें सेंट्रल असेंबली कहलाती थी अंग्रेज़ों के ज़माने में, अब नई खैर, तो उसमें उन्होंने जो नारे लगाए वो दो नारे लगाए बहुत ज़ोर से, और पहला ये कहा भी कि बहरों को सुनाने के लिए धमाकों की ज़रूरत होती है, to make the deaf hear, तो इसलिए दो धमाके किए तो उससे धुआं फैला, दो चार बेंचों को नुकसान हुआ, दो चार व्यक्तियों के थोड़ी बहुत खरोंचें आई, और लेकिन उन्होंने long live revolution and down with imperialism, तो ये दो नारे उन्होंने, और workers of the world unite, ये दो तीन नारे उस वक्त बहुत जोश से उन्होंने लगाए। घटनाओं ने, माने सैंडर्स की हत्या ने और असेंबली बमकांड ने Bhagat Singh को लोकप्रियता के शिखर पे पहुंचा दिया। माने ये Bhagat Singh की लोकप्रियता आज का हासिल नहीं है, ना ही ये मीडिया का हासिल है, ये हासिल उस समय का है जब Bhagat Singh की खबरें असेंबली बमकांड की हों या सबसे ज़्यादा खबरें भूख हड़ताल की थी, जिसके बारे में भी लोगों को बहुत कम मालूम है कि Bhagat Singh ने जेल में तीन भूख हड़तालें की थी, और एक 110 दिन की, और एक फिर 20-21 दिन की, फिर एक 41 दिन की। तो किस प्रकार से उस वक्त भूख हड़ताल की खबरें रोज़ बरोज़ फ्रंट पेज पे छपती थी। तो कुल मिला के तीन भूख हड़तालों में उन्होंने एक सौ सड़सठ दिन, 167 डेज़ की, की भूख हड़ताल की थी, जो बहुत कम लोगों को मालूम है। और गांधी जी की भूख हड़तालों से ज़्यादा दिनों की भूख हड़ताल उनकी थी और गांधी जी की भूख हड़ताल कोई भी 21 दिन से ज़्यादा की नहीं थी, जबकि Bhagat Singh की भूख हड़ताल 41 दिन, 21 दिन और 110 दिन की थी। तो ये भूख हड़ताल ऐसा उनका हथियार था, इसको भी वो राजनीतिक हथियार के रूप में यूज़ करते थे और जो असेंबली में बम फेंका और उसको भी राजनीतिक हथियार के रूप में यूज़ करते थे। और अदालतों को भी उन्होंने अपने विचारों का मंच बना रखा था। तो अपने अदालतों में जो बयान देते थे तो वो पूरे के पूरे बयान फ्रंट पेज से शुरू होते थे हिंदुस्तान भर के अखबारों में। मैंने वो उससे इतनी ज़बरदस्त उनकी लोकप्रियता हुई थी। जब उनका वैचारिक विकास सोशलिज्म रूस में आ गया 1917 में, लेनिन की क्रांति हो गई, उसके बाद से उन्होंने 1928 में 8 और 9 सितंबर को फिरोज शाह कोटला ग्राउंड में मीटिंग करके सोशलिस्ट शब्द उसमें जोड़ा और उसे बनाया हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन और उसका militant wing Hindustan socialist republican army. और ये जितने पर्चे फेंके गए असेंबली बम में या सैंडर्स के मर्डर के बाद, वो एच एस आर ए के नाम से फेंके गए। वो कई ज़्यादातर पर्चे Bhagat Singh के अपने हाथ से लिखे हुए थे कि Bhagat Singh के बारे में सारी मिथ जो फैलाई जाती हैं, जो कहानियाँ गढ़ी जाती हैं, उनके बजाय उनकी अपनी ज़िंदगी इतनी फैसिनेटिंग है, इतनी वो शानदार है और इतनी ज़बरदस्त है कि उसके लिए कुछ घटाने बढ़ाने की ज़रूरत नहीं।
ज़रूरत नहीं है।
उनकी अपनी राइटिंग इतनी शानदार है, उनकी अपनी शख्सियत इतनी शानदार है, उनका हर क्रांतिकारी ये समझता था कि Bhagat Singh मेरे सबसे करीब है। हर दोस्ताना भाव इतना था, वार्म फीलिंग इतनी थी कि हर समझता था कि ये तो Bhagat Singh मेरा ही सबसे मेरा अपना है। तो इस तरीके से जो मैंने जो सारी उसकी शख्सियत थी तो वो हमने ये कोशिश की है। और ये ज़रूरी है कि जब आप 23 मार्च को ये सब चीज़ें हम करते हैं तो बजाय इसके कि उनकी मूर्ति पर फूलमाला चढ़ा के अपना घर में चले जाएं और देश के बड़े-बड़े नेता एक ट्वीट कर दें दो लाइन की, उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि स्कूलों में, कॉलेजेस में, पब्लिक जनसभाओं में हम Bhagat Singh के व्यक्तित्व के असली पक्षों को सामने रखें।
ये भी अभी आपने राइटिंग्स पे हम बहुत बात कर रहे हैं और कितनी बातें Bhagat Singh के बारे में जनता को पता नहीं है।
यस
उनकी जो उन्होंने चांद मैगज़ीन के लिए लिखा वो ब्रिटिश हुकूमत ने बैन कर दिए थे उनके राइटिंग्स। तो थोड़ा बहुत मतलब ब्रीफ में अगर आप बता सकें उनकी ये उनका जर्नलिज्म करियर और साथ साथ उन्होंने दलितों पे भी लिखा है, उस पर अगर आप थोड़ा।
यस यस हाँ, वो सिर्फ एक ऑटोबायोग्राफिकल लेख है जिसमें Bhagat Singh ने ये स्पष्ट कर दिया था कि मैं 19 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते, माने 1926 तक, 1926 में उनकी उम्र 19 साल की थी, तब तक मैं पूरी तरह से नास्तिक हो चुका था। Bhagat Singh जर्नलिस्ट बिल्कुल से, और Bhagat Singh का जर्नलिज्म का कैरियर अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। वो हिंदी, पंजाबी, उर्दू, अंग्रेज़ी चार भाषाओं में बिल्कुल फ्लुएंटली लिखते थे।
प्रताप में भी काम किया जो गणेश शंकर विद्यार्थी निकालते थे, और इसके अलावा उन्होंने महारथी में, अर्जुन में और पंजाबी और उर्दू के कृति में, इन सब पत्र पत्रिकाओं में फॉर्मल रूप से संपादकीय विभाग में काम किया। कहीं छः महीने किया, कहीं चार महीने किया, कहीं तीन महीने किया, और वो स्कूल के हेडमास्टर भी रहे। ये भी बहुत कम लोग जानते हैं। वो शादीपुर, अलीगढ़ के पास एक शादीपुर गांव है, तो Bhagat Singh के पीछे जब पुलिस ज़्यादा पड़ गई तो गणेश शंकर विद्यार्थी ने उन्हें अलीगढ़ भेज दिया।
मुझे भी नहीं पता था। जी जी।
तो उनका शादीपुर गांव में, मैं वहाँ उस गांव में होकर आया हूँ, अलीगढ़ से साठ किलोमीटर दूर है, तो वहाँ एक स्कूल था, तो उन्होंने वो राष्ट्रवादियों द्वारा ही बनाया हुआ स्कूल था, तो वहाँ पे Bhagat Singh को स्कूल का हेडमास्टर बना के रखा गया। तो छः महीने उस गांव, उस गांव के लोग आज तक, अब लोग तो उनके वक्त के तो मर चुके, लेकिन तीसरी चौथी पीढ़ी के लोग आज तक याद करते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने बना रखे हैं, निशान बना रखे हैं कि ये कुआं था, इस कुएं से Bhagat Singh नहाते थे, यहाँ पे बैठते थे। तो इस तरीके से उन्होंने माने उनका बौद्धिक व्यक्तित्व का विकास, जर्नलिज्म भी इसको शो करता है, एक टीचर होना भी शो करता है, और एक राजनीतिक संगठित करना भी होना भी शो करता है। और उसमें सबसे, मेरे विचार में सबसे जो महत्वपूर्ण उनका वैचारिक लेख है वो दो फरवरी उन्नीस सौ इकतीस का letter to young political workers है। तो letter to young political workers उनके विचारों को बिल्कुल सूरज की रोशनी की तरह साफ रूप से प्रस्तुत करता है, जिसमें वो स्पष्ट रूप से कहते हैं कि हिंदुस्तान में हमें लेनिन की तरह क्रांति करनी है, समाजवादी, और जिसमें जन संगठन बनाने हैं, मजदूरों के, किसानों के, विद्यार्थियों के, युवाओं के, स्त्रियों के, सबके जन संगठनों के माध्यम से ही हमें क्रांति को आगे बढ़ाना है। तो ये तो उनकी अंतिम परिणति थी उनके विचारों की। लेकिन अछूत समस्या में जैसे आपने भी जिक्र किया, तो वो साफ तौर पे ये कहते हैं कि अछूतो तुम तो सिंह हो, शेर हो, और उठो और अपने अधिकार लड़के हासिल करो। ये बात जो जिस बात पे अंडरलाइन किया है वो मांगने को नहीं कहते, मांगो नहीं, हक मांगो नहीं, हक लड़कर हासिल करो। तो इसलिए हिंदुस्तान में जो दलित समाज है वो दलित समाज सिवाय डॉक्टर अंबेडकर के या पेरियार के या महात्मा फुले के किसी को भी स्वीकार करने को तैयार नहीं है, न नेहरू को, न गांधी को, किसी को, सुभाष चंद्र बोस को भी नहीं। वो Bhagat Singh को स्वीकार करता है। वो अंबेडकर के साथ अगर किसी गैर दलित को स्वीकार करता है तो वो Bhagat Singh को करता है। तो ये दलित समाज पे उसका एक लेख का इतना असर है। लेकिन वो व्यवहार में इतना था, वो भी आपको बता दूं कि व्यवहार में नौजवान भारत सभा सामूहिक भोज करती थी। तो सामूहिक भोज जब करती थी तो उसमें हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, ब्राह्मण, दलित, स्त्रियां, पुरुष सब इकट्ठे बैठते थे। इकट्ठे बैठते थे, माने उसमें भेद नहीं होता था। पकाने वाले भी सब इकट्ठे थे, जिसमें दलित, स्त्रियां, पुरुष सब, मुसलमान सब शामिल थे, और खाने वाले भी इकट्ठे थे। तो खाने वालों में भी भेद नहीं था, सारे जातियों के, सारे धर्मों के, सारे वर्गों के। तो ये चीज़ें उन्होंने व्यवहार में लाई थी, इसलिए दलित समाज उनको मानता है कि ये हमारा आदमी है, हमारा ही साथी है। तो ये चीज़ें और बाकी जो इस वक्त की चर्चा मैं करूँ आपसे, आप हम लोग 2024 में रह रहे हैं, हम लोग यहाँ रोज़ देख रहे हैं कि कितने सांप्रदायिक दंगे, कितनी सांप्रदायिक नफरत पूरे समाज में वेस्टेड इंटरेस्ट द्वारा फैलाई जा रही है। जगह जगह दंगे करवाने की कोशिश की जाती है, लिंचिंग हो रही है, किसी को भी कुछ कह के लिंच कर दिया जाता है। उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ चौबीस में कोहाट में, ये आजकल पाकिस्तान इसको पख्तूनवा कहते हैं और वो पेशावर के पास की जगह है, तो कोहाट में भयानक सांप्रदायिक दंगे हुए थे। तो उसको लेके Bhagat Singh ने दो लेख लिखे, मज़हब और हमारी आज़ादी की जंग और फिरकू वाराना दंगे अते उन्हां दा इलाज। हमने हिंदी में इसको धर्म और हमारा स्वतंत्रता संग्राम और दूसरा सांप्रदायिक दंगे और उनका इलाज। तो एक लेख में वो साफ तौर पे कहते हैं कि इन धर्मों ने हिंदुस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया। साफ तौर पे कहते हैं, क्योंकि वो कोहाट के दंगों का उनके संदर्भ में था कि एक तरफ हम स्वतंत्रता संग्राम लड़ रहे हैं, पूरे देश को एक करने की कोशिश कर रहे हैं, एक तरफ आपस में लड़वा के पूरे स्वतंत्रता आंदोलन को ख़त्म किया जा रहा है। तो इसलिए वो दोष इसका देते हैं, लेकिन वो धर्म के खिलाफ नहीं थे, खुद नास्तिक थे लेकिन धर्म के खिलाफ नहीं थे। लेकिन दूसरे लेख में मज़हब और हमारी आज़ादी की जंग में वो अपनी फिलोसॉफिकल देते हैं प्लीडिंग्स कि देखिए जो चीज़ें सब धर्मों के लोग कहते हैं, सच बोलो, ईमानदार रहो, अपने पड़ोसियों का साथ दो, सबको मानवता से पेश आओ, वो सारी चीज़ें ठीक हैं, उससे किसी का कोई नुकसान नहीं है, समाज का भला ही है। लेकिन जब और वो अगर ये बातें उनके दार्शनिक रूप से जुड़ती हैं, जो मेटाफिजिकल पार्ट है, तो उससे कोई नुकसान नहीं है। लेकिन एक रिचुअल पार्ट है जिसमें कहा जाता है कि मेरा धर्म सबसे अच्छा है, मेरी रिचुअल सबसे अच्छी है, मेरा जो है, तो वो कह रहे हैं कि ये जो रिचुअल वाला पार्ट है ये बहुत खतरनाक है। तो इसलिए अगर लोग सिर्फ धर्म की ये बातें मानते हैं कि सच बोलो, ईमानदार रहो, तो अच्छा है, कोई नुकसान नहीं है। तो वो कह रहे हैं इसलिए हमारे स्वतंत्रता संग्राम में इन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि धर्म हमारे स्वतंत्रता संग्राम को नुकसान ना पहुंचाए। और आज वो सबसे भयंकर समस्या के रूप में 1924 से भी ज़्यादा भयंकर समस्या 2024 में, जब हमारे अपने देश की सरकारें इस तरह का माहौल पैदा करती हैं कि जिसमें लोग हिंदू और मुसलमान आपस में लड़ें और दूसरे हिंदू और क्रिश्चियन आपस में लड़ें, क्रिश्चियंस को नफ़रत की निगाह से देखो, मुस्लिम्स को नफ़रत की जगह से देखो, दलितों को नफ़रत की निगाह से देखो, तो वो इस वक्त Bhagat Singh की रेलेवेंस सबसे ज़्यादा है। मैंने आजकल अंबेडकर, पेरियार, इन सब की चर्चा होती है, तो इनके साथ, लेकिन इस वक्त में वो गांधी और नेहरू को उतना नहीं माना जा रहा महत्वपूर्ण।
पेरियार, अंबेडकर और Bhagat Singh को महत्वपूर्ण माना जा रहा है, फुले को महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि इन लोगों ने जो इस समय के हमारे हालात हैं उनका सामना करने के लिए लिखा है, काम किया है।
तो आपको क्या लगता है अगर आज Bhagat Singh होते तो वो क्या करते?
<laughs> ये सवाल अक्सर किया जाता है, मैंने इसको मजाक का एक अगला रूप है लेकिन एक सीरियस सेंस में भी है कि ये सवाल पूछा जाता है कि क्या Bhagat Singh के विचारों के अनुसार आज़ादी आई? तो साफ जवाब है कि बिल्कुल नहीं आई, कि Bhagat Singh के विचारों के अनुसार बिल्कुल आज़ादी का रूप वो नहीं था, क्योंकि Bhagat Singh जो आज़ादी चाहते थे वो, वो खुद ज़िंदा नहीं रह सकते थे, उनको भी मालूम था कि वो ज़िंदा नहीं रह सकते, लेकिन वो अपनी अगली पीढ़ी के लिए संदेश दे रहे थे। वो एक, यहाँ मैं आपको एक अच्छी उदाहरण दूंगा, मेरे याद आ गई, वो आपने क्रांतिकारी कवि पाश की चर्चा की, तो उसमें पाश ने अपने एक छोटे से लेख में लिखा है, और पाश की भी शहादत 23 मार्च को ही हुई, माने जो उसका सबसे प्रिय कहना चाहिए कि चिन्ह था, उसी के दिन उसकी भी खालिस्तानियों ने हत्या की। पाश ने ये लिखा कि आज की जवानी को, आज के युवा वर्ग को Bhagat Singh ने अपने ज़िंदगी के आखिरी दिन फांसी के तख्ते पे जाने से पहले लेनिन की जो किताब पढ़ी थी, जो वर्ग का जो पृष्ठ मोड़ के रखा था, उस पृष्ठ से आगे पढ़ना है। विच मीन्स कि साफ तौर पे ये था कि अब Bhagat Singh के छोड़े हुए काम को आज के युवाओं की जिम्मेदारी बनती है कि उसको पूरा करें, और वो काम आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है, माने Bhagat Singh के वक्त से ज़्यादा मुश्किल है।
आगे बढ़ाना
माने इस तरह से जनता के साथ जुड़ना, स्टेट आज ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म से ज़्यादा पावरफुल है, ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म से ज़्यादा पावरफुल आज की स्टेट है। इंडियन स्टेट भी, अमेरिकन स्टेट भी, कोई भी स्टेट, किसी भी मुल्क में क्रांति करना इस समय ज़बरदस्त मुश्किल काम है। तो लेकिन फिर भी अपने समाज को अच्छा बनाने के लिए, इन सब चीज़ों को करने के लिए, Bhagat Singh के विचारों को कुछ हद तक समाज में लाने के लिए, तो ये बहुत जिम्मेदारी है युवा वर्ग की खासतौर पे, और भारत के तमाम नागरिकों की ये जिम्मेदारी है कि अगर अपने देश को वो देखना चाहते हैं एक अच्छे रूप में, तो Bhagat Singh, अंबेडकर, पेरियार, इन सब के विचारों को ज़रूर ही, नेताजी सुभाष के बोस, यहाँ तक कि जवाहरलाल नेहरू के विचार भी, गांधी के भी विचार कुछ हद तक, कि इन सब के विचारों के अनुसार देश को कोशिश करनी चाहिए कि उस तरह के विचार फिर पैदा हों या कम से कम उनका थोड़ा प्रचार आगे बढ़े।
होना चाहिए। ये एक मैसेज है कि Bhagat Singh के विचारों को आज के युवा वर्ग को और पढ़ने की ज़रूरत है, जो इतनी Bhagat Singh के बारे में बातें अभी तक लोगों के सामने नहीं आ पाई। आपने इसमें बहुत बड़ा योगदान दिया कि वो उनको इकट्ठा करके, डॉक्यूमेंट करके, उनका अनुवाद करके लोगों के सामने लाएं। और तो आप एक आखिरी मैसेज, आप अगर Bhagat Singh की तरफ से आज के युवा वर्ग को क्या कहेंगे? Bhagat Singh के लेखन को पढ़ें, अनुसरण करें।
मैंने हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल। एक Bhagat Singh का वाक्य है उनके ही अपने लेखन में, अध्ययन अध्ययन फिर अध्ययन, स्टडी स्टडी एंड स्टडी। और दूसरा जो उनका वाक्य है कि क्रांति की तलवार विचारों की धार पर तेज होती है। इस समय वैचारिक विकास, knowledge, knowledge is a must. इसमें नॉलेज के ऊपर बहुत बड़ा हमला है। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी ने यूनिवर्सिटीज़ की नॉलेज को तबाह करने का ठेका लिया हुआ है। उसका उनको लाइसेंस मिला हुआ है कि यूनिवर्सिटीज़ में जो नॉलेज होती है वो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के द्वारा नष्ट कर दो। और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी क्या, वो आपके जितने सोशल मीडियम है आजकल, वो Twitter हो या आपका Instagram हो या आपका Facebook हो, 90% इन सारे सोशल मीडिया से पूरे ज्ञान की परंपरा को नष्ट करके एक पूरी एक नफरत भरी एक मैथोलॉजिकल सृजना की जा रही है। यूथ को इससे बचना बेहद ज़रूरी है। हमारी उम्र के लोगों से ज़्यादा यूथ को ज़रूरी है। कल भी हमने वहाँ बात की थी कि ये इतना ऑनस्लॉट है, इस सोशल मीडिया की कल्पना किसी ने नहीं की थी, मार्क्स ने भी नहीं की थी, Bhagat Singh ने भी नहीं की थी, किसी ने भी नहीं की थी। कि हम लोगों ने हम लोगों को ये है कि कम से कम हम दो युग एक साथ देख रहे हैं, एक युग जो इस सोशल मीडिया से पहले का, एक जो सोशल मीडिया के बाद का है। लेकिन जो सोशल मीडिया के बाद का युग है, जो शुरू में इतना आकर्षक लगता था, वो 10 साल में ही उसने अपना भयंकर रूप दिखाया है कि इससे बचने के लिए फिर अध्ययन की ओर लौटना, नॉलेज की ओर लौटना, बुक्स की ओर लौटना बहुत ज़रूरी है। और।
Bhagat Singh पे इस चर्चा से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला है और हम आशा करते हैं कि आज के युवाओं को भी आपकी बातों से और Bhagat Singh की लेखनी से बहुत कुछ सीखने, अध्ययन करने, लिखने और समझने का मौका मिलेगा।
ಮತ್ತಷ್ಟು ವಿಶೇಷ ವಿಡಿಯೋಗಳನ್ನು ನೋಡಲು ಮತ್ತು ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಗಳ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳಿಯಲು
eedina dot com YouTube channel subscribe ಮಾಡಿ.
ಮತ್ತು ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಕ್ಲಿಕ್ ಮಾಡಿ.